सर, ढोल फिल्म से आपकी क्या यादें हैं?
क्या?
ढोल फिल्म में, फिल्म मैंने थिएटर में देखी थी, उसके बाद बहुत बार देखी। अक्सर न्यूज़ रूम में भी मैं, हम लोग उसके कुछ कुछ डायलॉग्स ऐसे आपस में ही बांटते रहते हैं।
ढोल में?
हाँ, जैसे एक आपका उसमें वो डायलॉग है, आप कहते हैं कि ऐसे चुप मत बैठो, कुछ तो बोलो, मेरा दिल बैठा जा रहा है।
हाँ।
तो वो कहते हैं भारत माता की जय।
हाँ, तो बोले इससे क्या लेना देना है?
सर उस <laughs> उस फिल्म से कुछ याद जुड़ी हो तो बताइए सर।
<laughs>
वो फिल्म
ढोल हमारे जीवन की ऐसी फिल्म है जिसमें चार लीड में एक लीड करने का, पैरेलल लीड करने का मौका हर एक्टर का एक ड्रीम होता है कि मैं अ, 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 जो टॉप कोई भी मकान को खड़े करने के लिए, कोई दिशा को बनाने के लिए जो होता है वो एक चौराहा बोलते हैं, चार रास्ते होते हैं तो चार पिलर बोले जाते हैं। मुझे लगता है कि ढोल एक चार पिलर में एक ऐसा पिलर था जो पांचवीं के लिए जिनका मिशन था, जिसकी कॉस्ट्यूम से लेके गेटअप से लेके मेकअप से लेके जिस आदमी को मुझे लगता है कि दोबारा मेरे ऊपर वो रोल अगर मैं करूं तो भी वो दोबारा नहीं हो पाएगा, क्योंकि कमाल के डायलॉग थे, कमाल की कोई दुकान का नाम ऐसा रखो जो बहुत आसानी से आ जाए, ले <laughs> और बोले अब ढोल एक डेढ़ महीने वन शेड्यूल फिल्म थी और आई थिंक ढोल जैसे कैरेक्टर एक अभिनेता को बहुत कम मिलते हैं। मैं बहुत सौभाग्यशाली हूँ कि ढोल जैसा एक ऐसा टिपिकल कैरेक्टर जिसको रोमांस करना है लेकिन जिसको कपड़े पहनने तक का शऊर नहीं है, कहीं लाल लाल बेल बाटम कहीं, <laughs> तो हमारी कॉस्ट्यूम देख के मैं पहले बहुत हंसता था कि ये कॉस्ट्यूम अगर किसी लड़की के पास पहुंच जाओगे तो कसम से अंधी लड़की हो और जिसको आप नहीं देख पा रहे हो तो कॉस्ट्यूम टटोल के आपको रिजेक्ट कर देगी, यार ये आदमी नहीं चाहिए कि। तो ये मतलब ढोल का बगैर सिर पैर का जो कैरेक्टर होता है, जो ऑफ बीट होता है, ऑफ सुरी होता है और जिसमें सब कुछ, और ऑफ बीट कैरेक्टर करने में मेरा बहुत इंटरेस्ट रहा है, क्योंकि वही साइकोलॉजिकल होती, वही साइको फिजिकल एक्टिंग होती है और ढोल बहुत पसंदीदा रोलों में एक रोल है हमारा। थैंक यू सो मच आपने रोल के लिए। अब बताओ, एक आदमी गिर गया और मार ऊपर से मुंडी तोड़े दे रहे हैं, अब तो क्या क्या डायलॉग था उसमें, हाँ खानदान जरासिंध रावण के खानदान, ये गर्दन उल्टी नहीं है, जैकेट उल्टी है, ठीक है ना। तो उसमें चारों जो थे, आई थिंक मार्तंड ढमढेरे तो था, लेकिन बाकी भी सब ढमढेरे ही थे, क्योंकि कोई भी फुल सुर में नहीं था, कोई फुल ताल में नहीं था, सब ऑफ बीट कैरेक्टर थे चारों। तो वो एक फिल्म जो थी वो एक फन थी और आज भी बच्चे खूब उसको प्यार करते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है।
और Dhol 2 मैंने रामू जी को जब हंगामा 2 कर रहे थे, प्रियन जी जो हैं वो कभी भी रीमेक अपना जैसे बनाने सबसे पीछे, उन्होंने कहा I don't want to make this, लेकिन प्रियन जी ने हंगामा की स्टोरी अलग थी जब बना रहे थे, तब कह रहे थे कि Rajpal पहली फिल्म है जिसका एक और पार्ट 2 बनाना चाहता हूँ, वो है Dhol 2। और Dhol 2 की जब हमने कहानी सुनी तो सच में ढोल 1 से कहीं अच्छी है Dhol 2 की कहानी। मैं अभी प्रियन जी 2024 तक 25 तक बिजी हैं, मैं कई बार कह चुका हूँ सर एक बार Dhol 2 रुको अभी भी डोंट हैव टाइम, <laughs> लेकिन Dhol 2 की स्टोरी है, अगर कभी मौका मिला तो Dhol 2 ज़रूर करना चाहूँगा। और वो स्टोरी सुन चुका हूँ तो इसलिए लालच है, और वो प्रियन जी कर देंगे आ, मुझे पता है, लेकिन अभी थोड़ा सा 1-2 साल लगेगा क्योंकि मुझे हम लोगों को भी ये सब पूरा कॉम्बिनेशन बिठाने के लिए, लेकिन आई होप कि Dhol 2 बनेगी और आप सबको मज़ा भी आएगा।